Hello friends, educational fact channel में आपका स्वागत है। हाजिर है आपके लिए आज की खास वीडियो को लेकर। तो आज जो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं वो है आपकी Cashe Memory. आपको पता है कि Cashe Memory से बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं और हर पेपर में आपको Cashe Memory से रिलेटेड क्वेश्चन जरूर ही देखने को मिलते हैं। तो आज हम Cashe Memory से रिलेटेड एमसीक्यूज़ क्वेश्चन आपके लिए लेके आए हैं। टेन एमसीक्यूज़ क्वेश्चन है और आप देखते हैं कि उसमें से आपके कितना स्कोर आप कर पाते हैं, कितने क्वेश्चन आपको आते हैं। तो इससे पहले भी हमने एक वीडियो आपको अपलोड की थी जो थी आपके ms_excel के ऊपर। ms_excel के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, टेन इंपॉर्टेंट जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हमने उसमें डिस्कस किए थे। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक मिल जाएगा, आप उसे भी ज़रूर चेक करें। टेन क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम तैयारी कर रहे हैं, आप तैयारी कर रहे हैं नौ सौ पैंसठ की, joait 965 की। तो आपको पता है कि जो पेपर का लेवल है अब मॉडरेट सा रहता है, ज़्यादा टफ भी नहीं कहेंगे क्योंकि अगर आप अच्छे से तैयारी करते हैं, अगर आपके सभी बेसिक्स क्लियर हैं तो आपको वो क्वेश्चंस इजीली आ जाते हैं। उसमें कुछ नहीं है, ज़्यादा क्वेश्चन को थोड़ा सा लेंथी किया जाता है, घुमा फिरा के किया जाता है, बाकी कुछ नहीं है। जो आपका आंसर है वो वही रहना है, उससे आंसर नहीं बदलता है। लेकिन उसमें आपने दो तीन बातें ध्यान रखनी है। पहली बात तो ये है कि आपने ज़्यादा क्वेश्चन को पढ़ना नहीं है, क्योंकि जितना लेंथी क्वेश्चन होता है उसमें एक दो लाइन जो है वो एक्स्ट्रा ऐसे ही आपको घुमाने के लिए ऐड की होती है, जिससे आपका टाइम ज़्यादा लगे। और जब आप देखेंगे कि क्वेश्चन में कुछ एक पॉइंट ऐसा होगा, एक दो पॉइंट जिससे आप आंसर का अंदाज़ा लगा सकते हैं इजीली, आपने वो पॉइंट पिक करना है और उसके बेस पे आपने ज़्यादा जो ऑप्शंस है उन पे भी ज़्यादा नज़र नहीं मानी है, क्योंकि उससे आप कंफ्यूज हो जाते हैं। उसमें जो ऑप्शंस दिए होते हैं अगर आपको क्लियरली नहीं पता है तो आप उससे ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं। इससे बेटर आप है सबसे पहले आप जब क्वेश्चन देखते हैं तो आपका जो आंसर है वो आपके दिमाग में ऑटोमेटिकली उस तरह से ही अपने माइंड से ही क्रिएट होना चाहिए, तभी आपका जो आंसर है वो सही ज़्यादा रहने के चांसेस रहते हैं। अगर आप ऑप्शंस के साथ जाते हैं तो उसमें कई बार तो आपको याद भी आ जाता है कि वो सही है वो तो, लेकिन मैक्सिमम टाइम आपने ये कोशिश करनी है कि आपका जो आंसर है वो आपके अंदर दिमाग से ही आए, आपको ऑप्शंस ना देखनी पड़े। इससे आपको बेनिफिट ये होने वाला है कि आपको पता है कि जो अब क्वेश्चंस है वो 200 कर दिए गए हैं, तो 200 में आपका जो टाइम है, टाइम वही है दो घंटे का, तो उसमें टाइम ज़्यादा लगता है, इसलिए आपने एक क्वेश्चन में कम से कम टाइम बिताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का जो सेशन है हमारा। तो आपके लिए पहला जो क्वेश्चन है यहाँ पे, what is the high speed memory between the main memory and the CPU. अब इस क्वेश्चन में एक दो तीन चार क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे ऑलरेडी, क्योंकि इसमें बहुत से जो क्वेश्चन है वो कंप्लीट हो जाएंगे। तो क्वेश्चन ये है कि कौन सी ऐसी मेमोरी है जो आपकी मेन मेमोरी और सीपीयू के बीच में होती है और कैसी है वो हाई स्पीड मेमोरी है। तो यहाँ पे आप ऑप्शन देखेंगे अगर, तो ऑप्शन है registered memory, cache memory, storage memory या आपकी वर्चुअल मेमोरी। आपके लिए पाँच सात सेकंड का जो समय है वो दिया जाता है आंसर को पिक करने के लिए। आपने अपना आंसर चेक कर लेना है, सेलेक्ट कर लेना है, उसके बाद हम आपको आंसर बता देंगे। तो देखते हैं आपके कितने क्वेश्चंस के आंसर जो है वो सही होते हैं। एंड में आपने कमेंट भी कर देना है कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं। तो यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है काफ़ी इजी है, क्योंकि हम बात भी Cashe Memory पे ही कर रहे हैं, तो ये यहाँ पे जो आंसर है आपका वो रहने वाला है option number B, cache memory. तो ये Cashe Memory की अगर मैं बात करूँ तो ये आपको कई बार इस तरह से भी क्वेश्चन आ जाता है कि कौन सी मेमोरी जो है आपकी मेन मेमोरी और सीपीयू के बीच में लोकेटेड है।
और कई बार क्वेश्चन आपको ये भी देखने को मिल जाता है कि सबसे जो fastest memory है वो कौन सी है। तो अब यहाँ पे अगर इसी तरह की अगर आपको ऑप्शंस हो तो उसमें आपका Cashe Memory फास्टेस्ट नहीं होगा, क्योंकि जब वो सबसे फास्टेस्ट मानी जाती है आपकी, वो मानी जाती है Register, उसके बाद सेकंड फास्टेस्ट जो आती है वो Cashe Memory आती है। अब मान लीजिए ऑप्शन में आपको Register नहीं है, Cashe Memory है, स्टोरेज मेमोरी है और वर्चुअल मेमोरी है, या इनमें से कोई भी नहीं, इस तरह की ऑप्शन है, तो आपने वहाँ पे सिलेक्ट करना है Cashe Memory, क्योंकि Cashe Memory को भी सेकंड fastest memory कहा जाता है। तो अगर चारों ऑप्शन में यही है Register अगर ऑप्शन में है तो तब आपको Register आएगा। अब अगर बात करें Register की, तो Register क्या है? तो register is a group of flip flop. ये आपने याद रखना है कि जो Register होते हैं वो किसका ग्रुप होते हैं, फ्लिप फ्लॉप का होते हैं। और अगर पूछ ले कि ये किसका टाइप होता है, तो Register किसका टाइप होता है? Register is a type of sequential circuit. Sequential circuit भी आपने याद रखना है कि जो Register होते हैं वो सिक्वेंशियल सर्किट के पार्ट होते हैं। अब एक क्वेश्चन और क्रिएट होता है यहाँ पे, ये Register से ही है। तो Register में अगर बात करें तो लेंथ ऑफ अ Register को क्या कहते हैं, जो Register की लेंथ है उसे क्या कहते हैं, इस तरह से भी आपको क्वेश्चन आ सकता है कई बार, तो उसे कहते हैं वर्ड साइज या बिट साइज। तो ये भी आपने याद रखना है। अब सेकंड क्वेश्चन है आपके लिए, whenever data is found in cache memory is called as. तो जब जो आपका डाटा है वो Cashe Memory में फाउंड किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं? आपके ऑप्शंस है हिट, मिस, फाउंड या एरर। तो आपको मिलते हैं पाँच सेकेंड। तो आपने जो आपका आंसर है वो सिलेक्ट कर लिया होगा। तो इसमें जो आपका राइट आंसर रहने वाला है, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए, हिट। तो whenever data is found in cache memory is called hit. Next question है question number three, cache memory is called as. Cache memory को और क्या कहा जाता है? तो आपके ऑप्शन है cache store, B RAM cache, C both या नन ऑफ दीज। आपके पाँच सेकंड शुरू होते हैं अब। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बोथ इसका आंसर हो जाएगा, क्योंकि Cashe Memory को Cache स्टोर और रैश जो रैम Cache है वो भी कहा जाता है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपने सुना होगा या नहीं, L R U stands for, ये भी आपकी Cashe Memory से ही रिलेटेड है। हम जानेंगे कि एल आर यू होता क्या है। पहले जान लेते हैं कि यहाँ पे क्वेश्चन क्या है। एल आर यू की फुल फॉर्म क्या है, तो आपके ऑप्शन है लो रेट यूजेस या लोकल यूज रेटेड या लिस्ट रिसेंटली यूज्ड या आपकी लो रिक्वायर्ड यूजेस। तो ये आपके ऑप्शन है, आपने एक सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पे आपका जो राइट आंसर रहने वाला है वो है आपका option number C, least recently used. ये आपका एल आर यू की फुल फॉर्म होती है, ये आपने याद रखनी है, कई बार पूछी भी जा सकती है क्योंकि अब आपको इसी तरह की पूछी जाती है जो आपको बहुत ही कम देखने को मिलती है। अब जान लेते हैं ये एल आर यू होता क्या है। तो when the cache is full, L R U technique is use to make room for new elements by discarding least recently use data first. क्या है, हिंदी में जान लेते हैं। जब Cache भर जाता है तो एल आर यू तकनीक का उपयोग कम से कम हाल ही में उपयोग किए गए डाटा को पहले हटाकर नए तत्वों के जगह बनाने के लिए किया जाता है। यानी कि ये जो है आपको स्पेस बनाने के लिए इसे यूज़ किया जाता है L R U, least recently used, ये इसकी फुल फॉर्म होती है। अब अगला क्वेश्चन है, the performance of cache memory is frequently measured in term of of called. तो जो Cashe Memory की जो आपकी परफॉर्मेंस है वो किस में मेजर की जाती है, क्वेश्चन ये है। आपके ऑप्शन है Register में, मैपिंग में, हिट रेशो या आपका सेट एसोसिएटिव मैपिंग। तो इसमें से आपने एक सेलेक्ट करना है। तो जो Cashe Memory है उसको जो उसकी जो परफॉर्मेंस है उसको जो मेजर किया जाता है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं आपका हिट रेशो। हिट से रिलेटेड हमने आपको पहले भी क्वेश्चन करवाया था एक, वो था डाटा फाउंड से रिलेटेड, और ये है आपका कैशे की परफॉर्मेंस से रिलेटेड, तो ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है L one cache memory is called. तो ये जो Cashe Memory है इसे L one, L two, L three, L four, L five में डिवाइड किया गया है। एल का मतलब है लेवल, तो लेवल में इसको डिवाइड किया गया है। तो एल वन का जो है यहाँ पे क्या मतलब है, तो यहाँ पे ऑप्शन जो है वो है आपके A register, B cache, C RAM या डी रोम। तो आपने ये आंसर सेलेक्ट करना है कि एल वन को Cashe Memory क्या कहते हैं। तो ये आप इजीली इसका आंसर लगा सकते हैं। एल वन में जो सबसे पहले लिया जाता है पहले लेवल पे वो है आपका ऑप्शन नंबर ए Register. तो एल वन Cashe Memory को क्या कहते हैं, Register कहते हैं, ये आपने याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है how many types of cache mapping are there. Cache mapping के कितने टाइप है ये आपने बताना है, और उन टाइप्स को हम आगे क्वेश्चन है उसमें भी डिस्कस करेंगे कि कौन कौन से वो टाइप्स होते हैं। तो इसमें जो आपका राइट आंसर रहने वाला है वो है आपका ऑप्शन नंबर बी, यानी कि थ्री जो टाइप है वो Cashe मैपिंग के होते हैं। ये कौन कौन से होते हैं वो हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है in dash mapping the data can be mapped anywhere the cache memory. तो ऐसी जो आपका Cashe मैपिंग का कौन सा ऐसा टाइप है जिसके द्वारा जो मैपिंग है वो कहीं भी Cashe Memory में हो सकती है, एनीवेयर द Cashe Memory, ये क्वेश्चन है। तो ऑप्शन है आपके associative mapping, set associative mapping या आपकी डायरेक्ट मैपिंग, या फिर फिर जो आपका ऑप्शन नंबर डी है वो ऑल ऑफ दीज. तो इसमें जो आपका राइट आंसर रहने वाला है वो है आपका option number A, associative mapping में जो है mapped data anywhere in cache memory. तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब मैं बात कर रहा था पिछले क्वेश्चन में जो आपके Cashe मैपिंग के जो थ्री टाइप्स थे वो यही थ्री टाइप्स है। आपका पहला है एसोसिएटिव मैपिंग, दूसरा है आपका सेट एसोसिएटिव मैपिंग और तीसरा है आपका डायरेक्ट मैपिंग। ये भी आपने याद रखना है। क्वेश्चन कई बार इसका जो टाइप्स है उनके नाम भी आ जाएंगे, कई बार इस तरह से क्वेश्चन आ जाएगा, तो इसलिए आपने ये टाइप्स भी याद रखने हैं। अगला क्वेश्चन है cache memory works on the principle of. जो Cashe Memory है वो किस सिद्धांत पे काम करती है? आपके ऑप्शन है LIFO, FIFO, locality of reference या ऑल ऑफ दीज.
तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा आपका option number C, locality of preference. जो Cashe Memory है वो आपकी लोकेलिटी ऑफ प्रेफरेंस सिद्धांत पे काम करती है। नेक्स्ट और आज का लास्ट क्वेश्चन है, what type of RAM does cache use. जो रैम है वो सॉरी Cache है जो वो रैम के किस टाइप का यूज़ करती है, ये क्वेश्चन है। आपके ऑप्शन है एस रैम, डी रैम या एस डी रैम या इन तीनों का, ऑल ऑफ दीज. तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो होगा आपका option number A, S RAM use cache memory. तो ये आपने याद रखना है। तो ये थे आज के टॉप इंपॉर्टेंट टेन क्वेश्चन जो रिलेटेड थे सभी Cashe Memory से। तो आई होप ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव और अच्छी लगी होगी, काफ़ी हेल्पफुल रहेगी ये आपके लिए एग्जाम के लिए। और आपने जो टेस्ट दिया है उसके जो टोटल स्कोर हैं वो भी आप कमेंट कर लें कि आपके कितने क्वेश्चन इसमें सही हुए हैं। और आपने कमेंट करना है कि जिस पर्टिकुलर टॉपिक पे अगर आप क्वेश्चन चाहते हैं तो आप कमेंट करें। पिछली वीडियो में कमेंट आया था फाइव जी के ऊपर क्वेश्चन, तो अगली वीडियो जो हमारी रहने वाली है वो आपकी फाइव जी से रिलेटेड क्वेश्चन रहेंगे। उसमें अगर क्वेश्चन ज़्यादा ना रहे तो जितना डाटा है फाइव जी का वो हम आपके लिए ज़रूर लेके आएंगे, क्योंकि जो इंपॉर्टेंट रहेगा आपके एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि आपको पता है कि फाइव जी लॉन्च हो चुका है, तो कहाँ लॉन्च हुआ है, किस तरह से ये यूज़ होगा, क्या इसका स्पीड रहेगी, ये सभी क्वेश्चन इसमें हम आपके लिए लाने वाले हैं। तो वीडियो को लाइक कीजिए और इसको शेयर भी कीजिए, और अगर आप चैनल को पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं, क्योंकि ये वीडियो और ये आपका चैनल काफ़ी आपके लिए हेल्पफुल रहने वाला है आपके अपकमिंग एग्जाम्स के लिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।